और अच्छे ही नहीं थे मैं बुक का अभी अंदर का चीज़ें आपको दिखाने वाला हूँ तो पहले ये देख लेते हैं हाउ टू मेक मनी विध ब्रेक आउट ट्रेडिंग जिसमें आपको सिंपली जो बुक लिखी गई है वो इंद्राजीत तो हलो दोस्तो मैंने आज ये बुक आउडर की थी जिसे मैं आज आपको अन्बॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ इस बुक का नाम है हाउ टू मेक मनी विध ब्रेक आउट ट्रेडिंग देख सकते हैं आपको थोड़ा उल्टा दिख रहा होगा जस्ट मिनटा सो ये देखिए मैंने कैमरा सेधा कर लिया तो चलिए देख लेते हैं ये जो बुक मैंने मंगाई थी यार इसके रिव्यूस तो काफी ज़्यादा अच्छे थे और अच्छे ही नहीं थे मैं बुक का अभी अंदर का चीजें आपको दिखाने वाला हूँ तो पहले ये देख लेते हैं हाउ टू मेक मनी विद्ध ब्रेक आउट ट्रेडिंग ओके जिसमें आपको सिंपली जो बुक लिखी गई है वो इंद्राजीत संथाराज द्वारा ओके ये इनके लेखक है नाम थोड़ा अजीब स्पेलिंग उसका जो लेटर है थोड़ा अजीब लग रहा है इसलिए पढ़ने पा रहा हूँ बट इट्स ओके सो यह रही बुक के उपनिंग कुछ आपको ऐसे दिखने वाली है इसमें ओके एंड एनलिस ऑके एनलाइज स्टॉग मार्केट थ्रोट केंडलिस्टिक चार्ट और यह आई थिंग आपको प्राइज एक्शन वाली बुक में भी मिल गया होगा यह चीज़ देखने को जो सा ब्रेक आउट ट्रेडिंग इस अमोस्ट अंडर रेटेट ट्रेडिंग ऑके वाट इस अब्रेक आउट वाट इस ऐफाल्स ब्रेक आउट ओके यहां पर देख सकते हैं आप चीजें सेकंड पॉइंट हम देख लेते हैं रीट दिस बिफोर यू ड्रॉद ट्रेंड लाइन यहां पर मैंने जो यह ड्रॉद किया है ना इसको हम ट्रेंड लाइन बोलते हैं इससे मारने की वज़े से कब कहां से क्या ब्रेक आउट होने वाला है तो उसके ओपर चीजें यहां पर आपको पता चले वाली हैं तो इतनी चार पॉइंट से यहां पर दिये गए हैं जिसे हमें पढ़ लेना है भीया बिफोर हमें कोई ट्रेंड लाइन अगर हम ड्रॉआ करते हैं किसी स्टॉक के लिए यहां पर दिया है हाव टू डिसाइड अ जिन्यून ब्रेक आउट इन शिक्स्टी सेकेंड सिक्स्टी सेकेंड मतलब एक मिनिट के अंदर ओके आप्शन के लिए यह काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि आप्शन के लिए बेस्ट रहेगा फिर है ठीक है और यहां पर देख सकते हैं एक्जिक्यूशन मेटर्स लॉट इन ट्रेडिंग जिसमें बब को बताया जाए गा इन्ट्री स्टॉप लॉस टार्गेट और जिसमें सीखेंगे दा उन्टोल स्टॉरी अबाउट ट्रेल एसल मतलब स्टॉप लॉस हाँ टो टेक यूर एक्जिट तो दे नेक्स लेवल हाँ आई स्टॉप लूजिंग मनी इन ट्रेडिंग तो कुछ चीजे के लोजिक के उपर भी डिपेंड करती हैं वाइवन स्मार्ट पीपल फॉल फॉर मार्केट कंडिशन्स यह जो है ना यह मुझे थोड़ा अच्छा लगा पता नहीं बढ़ मुझे पढ़के अच्छा लगा यहां पर देख लेते हैं नेक्स्ट अपने को इसमें क्या मिलने वाला है टॉ आपको काफी चीजें तो मिलने वाली है इसके अंदर जो लिखा गया है ना आपके 10 क्विश्चन के जगा और भी माइन के कई डॉट्स दूर होने वाले हैं मैं इसमें से कुछ चीजें आपको पढ़के दिखा लेता हूँ जैसे कि मुझे जो लग रही है इंपोर्टेंट can we buy before breakout candle high right and second इसमें देख सकते हैं how to trail stop loss for this breakout concept okay तो इन्होंने सायद कुछ concept अंदर बताया हो या breakout में जो concepts होते हैं उसमें चीजें बताई गई हैं तो उनके उपर क्या चीजें हो सकती हैं okay can I try intraday trading along with this concept okay जो breakout होता है और trend line होती है सारी चीजें जो इसमें बताई गी है क्या आप उसको लेकर के इसमें मतलब बना सकते हो ट्रेश्ट कर सकते हो इसके process पर तो यह चीजे भी आपको इसमें जानने को मिलेंगे जो बाई clear cut बता दे रहा है लेखक जी तो काफी अच् इस्ट्रा कैन नेवर बी इनफ जिसमें आपको आपको क्या मुझे सीखने को क्या मिलने वाला है वो मैं देख लेता हूँ 10 great books to learn other expect of a trading bonus chapter 30 great traders on a twitter top 10 lessons learn from a trading final words okay so यह कुछ चीजां में extra मिलने वाली है book के अंदर का मैं content दिखा हूँ तो यहां पर कुछ ऐसी मिलने वाली है ओके यह देख सकते हैं यह देख रहे हैं आप यह रही ट्रेंड लाइन जो इन्होंने सारी चीजें यह breakout ट्रेडिंग यहां पर देख सकते हैं जो मारी हुई है उपर देखें यहां पर मैच कर रहा है यह resistance, support इस सारी चीजें देख कर के यहां पर देखें ट्रेंड लाइन मारी गई है यहां पर भी सेम होई हाल है देख सकते हैं ऐसी काफी चीजें आपको इसमें देखने के लिए मिलने वाली हैं जो भीया हमारे लिए काफी काम क्यों हो सकती हैं अगर हम इसे इस्तमाल किरें त तो समझ रहे हैं आप यह देखें तो बस वीडियो में इस मतलब इसमें तो ऐसी काफी चीजें दी गई है वीडियो लंबी हो रही है लेकिन ठीक है मुझे लगता आपको बोर हो रहा होगा एंड इसके बैक साइड का कुछ ऐसा यहां पर बताया गया है तो कुछ न कुछ तो आपको इसमें 100% सीखने को मिलने वाली है जो आपको ना पता होगी क्योंकि भाईया बूद बूद से भरता है घड़ा और हमें अचानक तो रातो रात कुछ होने वाला नहीं है ठीक है छोटी छोटी चीजे हम सीखते हैं तो कुछ न कुछ बनते हैं तो यह रही बुक जिसके आप अन्बॉक्सिंग देख रहे हैं अभी तक सो थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो गाईज यह बुक आप ले सकते हैं अगर एज बिगनर हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा इस बुक को लें रीड करें और डारेक्ट मार्केट में ना घुसने के बजाए पेपर रीडिंग करें ओके सो थैंक यू फो वाचिंग दिस वीडियो गाईज मैं आप से मिलता हूं कुछ नए वीडियो में देट सिक्ट ओके बाई बाई